केही समय पहिले भेरी नदी किनार का गाउंट लाई पानी माथी को अभानो बस्ति भने रचीनिन थियो। सौडिय सक्ति मा आधारित सिंचाई प्रभिदी को प्रयग हुन थाले पसी तरकारी उत्पादन गरी क्रिशकले गाउं को मुहार ने फेरे का शन बारे महिना गाउं मा आशेंचाई को सुभिदा पगे पसी कति पए युवा बिदेश जाने सोच त्यागेर गाउं मै थाले को तरकारी खेती बाट मनग्या आमदानी गटनो सफल भएका शन बरसो देखी सुखा जमिन मा आयो जनाले लिफ्ट सिंचाई पुरियाए पसी क्रिशक उत्साहित भएका शन अहिले आधुनी तरकारी खेती संगई धान, गहुं रम्मकै जस्ता अन्नबाली को उत्पादन व्रिद्दिले जिवनस्तर मा नई सुधार आये को क्रिशक मन्सरा खडग को भनाई चाट आयो जनाले पुर्वी सुर्खेत को घोरेटा देखी सल्यान को देवस्तल हो देई पसिम सुर्खेत को घाट गाउं सम्मको 125 किलमीटर चेत्रमा सोलार सिंचाई, लिफ्ट सिंचाई, सहत सिंचाई, कुलमर मत्र, नदी नियंत्रट गरने कारियो अगी बढ़ाई को परियो सनाका सिनियर डिवीजन इंजिनियर सुनियल कार कीले बताए, उनका अनुसार भेरी करिदोर सिंचाई विकास आयो जना अंतर गत, 42 प्रतिशत भावतिक प्रगति संगे, करिब 6000 हेक्टर जमिनमा लिफ्ट एवं सतह सिंचाई पुर्याईये कुछ आगा में दुईबर सभित्रा आयो जनाले भेरी करिदोर का 6800 हेक्टर जमिनमा शिंचाई सभिदा संगे, बिधुत पुडाउने लक्षिया राखे को छ करिब 4 और 2 रुपईया लागत को यो आयो जना भेरी नदी किनार का बासेंदा को सम्रिद दिका लागी को से धुंगा साबित हुने अपेक्ष्या राखिये को सगरमा अथा टेली विशन का लागी सुर्खेत पाट डिल बहादूर खत्री को रिपोट